Hello everyone, good morning to all of you and welcome to the Engineers Adda247. मेरा नाम है अभिषेक कौशिक। सो, कैसे हो चैम्प्स? आई होप आप अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से अपनी प्रिपरेशन भी कर रहे होंगे। सो, एक बार जल्दी से मेरे को कंफर्म करा दो कि ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है। हेलो प्रभात, गुरुजी चरण स्पर्श, hello Anu, good morning. Guys एक बार जल्दी से कमेंट करके बता दो कि सब कुछ क्लियर है, सो that हम स्टार्ट करेंगे अपना सेशन आज का। और जैसे कि आपने थंबनेल में भी देख लिया होगा कि टाइम एंड वर्क हम स्टार्ट करने वाले हैं, है ना। तो उसका बेसिक आज डिस्कस करेंगे, ठीक है, कैसे कैसे हम मूव करेंगे बेसिक्स क्वेश्चन पे, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। सो एक बार जल्दी से बताओ कमेंट करके कि सब कुछ क्लियर है, सब कुछ सही है क्या? अगर हाँ तो प्लीज़ एक बार कंफर्म करा दो फटाफट, बताइए गाइस जल्दी से, सब कुछ सही है? हेलो प्रभात, अभी मेट्रो में हूँ, ओके ठीक है। सो, जल्दी से आ जाइए गाइज, स्टार्ट करते हैं फिर सेशन को, जो कि आपको पता ही है कि आज होने जा रहा है time and work start. So average हमने ख़त्म कर चुके हैं, बाकी के अर्थमेटिक चैप्टर्स भी हम ख़त्म कर चुके हैं। तो आज बेसिक स्टार्ट कर रहे हैं और फिर मूव करेंगे धीरे धीरे एडवांस की तरफ, मतलब कि एडवांस क्वेश्चंस की तरफ, ठीक है। Good morning, good morning, hello Siddhant, hello Roshni. हाँ जी, एक बार जल्दी से गाइस सभी से रिक्वेस्ट है कि एक बार जल्दी से सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो, जिस जिसने अभी तक नहीं किया है तो, ठीक है। मैं इधर स्टार्ट कर देता हूँ। हेलो प्रियंका, गुड मॉर्निंग। चलिए जी, तो अगर किसी ने अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो ऐप को डाउनलोड कर लो। कहाँ से करोगे? प्ले स्टोर से। ये सारे बेनिफिट्स आपको एप्लीकेशन में मिल जाएंगे। तो आप पूछते रहते हो ना कहाँ से प्रैक्टिस करें, तो यहाँ से प्रैक्टिस करो जाके। करंट अफेयर्स भी है तो डेली डेली इसमें ना करंट अफेयर्स आती है, तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं। ऐप खोलो, ऐप में करंट अफेयर्स दिख जाएंगी पर डे की, हर एक दिन आती रहती है, तो उसको बस रिवाइज कर लो, उसको बस पढ़ लो एक बार, ठीक है। उस पर फिर क्वेश्चन भी होते हैं यहाँ पे ना, यहाँ पे क्वेश्चन भी होते हैं, तो क्वेश्चन भी आप पुट कर सकते हो, क्वेश्चन भी आप आ, देख सकते हो, ठीक है। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया engineers adda247 के चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, because उसी से आपको क्या होगा, नोटिफिकेशन भी टाइमली मिलता रहेगा, ठीक है। आपको अलग अलग भागने की जरूरत नहीं होगी, अलग अलग जाने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि कंटेंट जो है यहाँ पे आपका नॉन टेक प्लस टेक दोनों ही मिल रहा है आपको, है ना। तो आप यहीं पे बने रह सकते हो और इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर सकते हो, ठीक है। तो जैसा आपको पता है कि टाइम एंड वर्क हम स्टार्ट करने वाले हैं। सो टाइम एंड वर्क होता क्या है, what is the definition, what is the basic values, वो सारा डिस्कस करेंगे पहले और फिर इस पर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है।
हाँ जी, hello arts with song, good morning. तो गाइज एक बार जल्दी से सेशन को लाइक करो, शेयर करो, क्योंकि मेरे को ग्यारह लोग दिख रहे हैं सिर्फ यहाँ, ओनली इलेवन पीपल, है ना, जिसमें से आठ ने लाइक किया, तीन ने लाइक किया ही नहीं अभी, ठीक है। तो जल्दी से शेयर करो और इसको फिफ्टी तक पहुँचा दो, सो that फिर इंटरेक्शन क्लास हो जाएगी, क्योंकि इंटरेक्शन जरूरी है मैथ्स में, है ना। मैं यहाँ से कुछ पूछता हूँ, आपको उधर से कमेंट आने चाहिए कि हाँ सर समझ में आ गया, या ये क्वेश्चन में दिक्कत है, है ना। तो इंटरेक्टिव सेशन होना चाहिए हमारा, ठीक है, उसके लिए आपको शेयर करना बनता है। अब देखो टाइम एंड वर्क जो है एक अच्छा टॉपिक है और इम्पॉर्टेंट भी है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो किसी भी एग्जाम में अगर आप बैठ रहे हो, है ना, चाहे वो ए JE का हो, चाहे वो अदर एग्जाम्स भी हो नॉन टेक्निकल के, तो उसमें अगर आप बैठोगे तो ये चैप्टर तो आना बनता है, है ना। एग्जामिनर इसको बिना छोड़े नहीं जा सकता, यहाँ से क्वेश्चन फंसेगा ही फंसेगा आपका, ठीक है, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन फंसेगा ही फंसेगा, तो इसको स्किप नहीं कर सकते, ठीक है, पहली बात। इसी पे एक चैप्टर और इसी पे बेस्ड है, वो है पाइप एंड सिस्टर्न, ठीक है, पाइप एंड सिस्टर्न। तो एक ही क्वेश्चन पे, मतलब एक ही कॉन्सेप्ट पे दो ये दो चैप्टर आपके बेस्ड है, ठीक है, time and work and pipe and cistern. तो आप अलग अलग नहीं जा सकते कि नहीं सर इसको पढ़ लेते हैं, इसको फिर छोड़ देते हैं। अगर आपने ये अच्छा कर लिया टाइम एंड वर्क, तो ऑटोमेटिकली पाइप एंड सिस्टर्न आपको समझ में आ जाएगा ऑटोमेटिकली, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अब टाइम एंड वर्क निकालते कैसे हैं, वो what is the time, work क्या होता है, ये सब चीज़ें पढ़ेंगे, पहले बेसिक चीज़ें पढ़ेंगे, और इस पर हम बात करेंगे हंड्रेड बेस मेथड से या एलसीएम मेथड से, ठीक है। जो हम क्वेश्चन को सॉल्व भी करेंगे वो एलसीएम मेथड से करेंगे, सो that हमारी जो कैलकुलेशन है वो रिड्यूस हो जाए, कम हो जाए, है ना। क्योंकि एग्जाम में जब आप बैठोगे तो आपकी कैलकुलेशन बढ़नी नहीं चाहिए वहाँ, अगर बढ़ती है तो that's why कि वहाँ कुछ गड़बड़ है, है ना, उस तरीके से नहीं मूव करोगे आप, क्योंकि क्वेश्चन आपको पता है ज़्यादा होते हैं एग्जाम में और टाइम कम होता है, तो that's why आपको अच्छा परफॉर्म करना होता है, फास्ट परफॉर्म करना होता है, तो स्पीड प्लस एक्यूरेसी दोनों चाहिए आपको, और वो मिलेगी तब जब आप टाइम एंड वर्क को या बाकी कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चंस को या चैप्टर को चैप्टर को अच्छा करोगे, मूव करोगे अच्छे स्पीड से, यानी कि उसके लिए आपको अलग मेथड सीखने होंगे, और वो होगा एलसीएम मेथड, पहला मेथड, ठीक है। अब टाइम एंड वर्क तो आपने यहाँ से देख लिया कि वर्क क्या होता है, कार्य, टाइम होता है आपका समय, और इसी में एक कॉन्सेप्ट और आता है, एक चीज़ और आती है जिसको बोलते हैं क्षमता, यानी कि इफिशियंसी, ठीक है। कौन कितना इफिशियंट होगा, कौन कितना अच्छा होगा। अगर हम दो वर्कर की बात कर रहे हैं, सपोज ए और बी, है ना, सपोज ए और बी दो वर्कर हैं, तो इसमें आपको ये देखना है कि कौन अच्छा है, तो जिसकी इफिशियंसी ज़्यादा होगी वो अच्छा वर्कर होगा, है ना, जिसकी इफिशियंसी ज़्यादा होगी वो अच्छा वर्कर होगा, या we can say हम ये भी बोल सकते हैं जो कम टाइम लेगा काम करने में वो अच्छा वर्कर होगा, है ना। सपोज करो ए जो है नौ दिन ले रहा है काम करने में, किसी काम को फिनिश करता है, है ना, वो नौ दिन ले रहा है, बी अपना बारह दिन ले रहा है, है ना। तो आप तो ये कहोगे ना भाई जो जल्दी काम फिनिश करेगा मैं तो उसको अच्छा मानूंगा, तो यानी कि ए को अच्छा मानोगे आप यहाँ पे कि हाँ ए अच्छा है मेरे लिए तो, क्योंकि जल्दी काम फिनिश करके दे देता है। तो that's why इसको आप ऐसे भी बोल सकते हो कि ए की यहाँ अगर टाइम वो कम ले रहा है तो that's why उसकी इफिशियंसी क्या होगी यहाँ ज़्यादा होगी, है ना, इफिशियंसी क्या होगी ज़्यादा होगी। अब आप यहाँ से एक चीज़ निकाल सकते हो कि टाइम और इफिशियंसी क्या है, दोनों के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। समझ में आया? समझ में आया? But it take more time, ठीक है, हाँ वही टाइम को ही कम करना है, आर्ट्स विद सॉन्ग, टाइम को ही कम करना है, वही सीखना है कि कैसे टाइम को कम करेंगे, ठीक है। अभी तक आपने ये सीखा होगा कि फ्रैक्शन में ये सीखा होगा आपने, जो भी बुक्स वुक्स जहाँ से भी आपने पढ़ा होगा, तो हम बट फ्रैक्शन वाले हेल्प से ना जाके हम एलसीएम मेथड से जाएंगे, जिससे कि हमारी कैलकुलेशन या फिर टाइम जो है कम हो जाए। बट आपसे आपको यहाँ से एक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि, कि जिसका टाइम ज़्यादा होगा ना उसकी इफिशियंसी कम होगी, है ना। यानी कि आपको यहाँ से एक चीज़ समझ में आ गई कि टाइम जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है किसका, इफिशियंसी का। तो अगर इफिशियंसी बढ़ रही है ना तो टाइम कम हो जाएगा ऑटोमेटिकली, और टाइम अगर बढ़ रहा है तो इफिशियंसी कम हो जाएगी, ठीक है। समझ में आया ये चीज़? हेलो चंदन, राधे राधे, कैसे हो? ठीक है, इतना समझ में आ गया होगा I hope आपको, है ना। और जैसे मैं बताऊंगा, जैसे मैंने इस वाले में कहा आपको कि ए इतना काम कर रहा है, बी इतना काम कर रहा है, तो फिर हम क्या करेंगे, टोटल वर्क को एज्यूम करने की कोशिश करेंगे, है ना। और वो टोटल वर्क क्या होगा, हाइपोथेटिकल होगा, है ना, वो एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होगी, वो हाइपोथेटिकल हम सोचेंगे कि हाँ ये इतना हो सकता है, है ना, एलसीएम मेथड से, और वो उसी पे हम काम करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। क्लियर है सबको? अब ये पहला क्वेश्चन है, बड़ा आसान सा क्वेश्चन दिख रहा है आपको, जल्दी से मेरे को आंसर बताओ, अपने तरीके से आप आंसर निकालने की कोशिश करो, है ना। अगर गलत आता है तो मैं बताता हूँ फिर, ठीक है, अगर गलत भी आंसर आता है तो मैं बताता हूँ कैसे करेंगे इसको, ठीक है। पहले ध्यान से पढ़ो इसको, क्वेश्चन को, और कोशिश करो आंसर निकालने की, ठीक है। मेरा यहाँ काम है गाइज खड़े होने का, मेरी ड्यूटी है कि जो मुश्किल से मुश्किल क्वेश्चन होंगे या मुश्किल से मुश्किल चैप्टर्स होते हैं उनको कैसे ईज में आपको समझाया जाए, है ना। तो मैं वही मेथड्स आपको बताऊंगा जो आपके हेल्पफुल होंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, या जब भी आप मॉक टेस्ट दे रहे होंगे तब आपको फ़ायदा देंगे, ठीक है। सो इसका आंसर बताओ, बड़ा ईजी सा एक क्वेश्चन है आपके सामने कि 18 बॉयज़ हैं, can do a piece of work in 24 दिन, कि 18 लड़के आपके पास हैं, वो किसी काम को 24 दिन में फिनिश करते हैं पूरे काम को, और इन how many days अगर 27 लड़के हो जाते हैं। अब आपको ये तो समझ में आ गया यहाँ से कि 18 बॉयज़ हैं वो 24 दिन ले रहे हैं किसी काम को करने में, और आपके पास अगर 27 लड़के हो जाएंगे तो कितना दिन लेंगे वो, ऑटोमेटिकली कम दिन लेंगे, है ना, इससे तो कम ही दिन लेंगे ना, क्योंकि अगर बॉयज़ बढ़ गए हैं तो वो जल्दी काम फिनिश कर देंगे। ठीक है, सोलह आ गया, तो सोलह है, बत्तीस है, चो तो ये तो वैसे ही नहीं हो सकता बत्तीस, ये अड़तालीस भी नहीं हो सकता, तेईस या फिर सोलह में से कोई एक आंसर जाता है ना। अब इसको करना कैसे वो देखो, तो अट्ठारह बॉयज़ हैं, वो कितने दिन में करते हैं फिनिश, चौबीस दिन में, बराबर हो जाएगा सत्ताईस बॉयज़ हैं, वो कितने दिन में फिनिश करेंगे, तो आपको टाइम निकालना था बस। छः से इसको कैंसिल आउट कर सकते हो या नौ से कैंसिल आउट कर देते हैं, नौ तीन सत्ताईस, नौ दूनी अट्ठारह, तीन से ये कैंसिल आउट हो गया आठ, आठ इंटू दो यानी कि सोलह। सो आपके पास टाइम कितना आ गया, सोलह आ गया, यानी कि option number A will be the correct answer, है ना। लेकिन इसमें कॉन्सेप्ट क्या यूज़ हुआ वो समझते हैं पहले, इसमें कॉन्सेप्ट क्या यूज़ हुआ वो समझते हैं कि कैसे ये सॉल्व हो चुका क्वेश्चन। हमने बराबर क्यों रखा, ये भी तो एक क्वेश्चन आपके दिमाग में उठता होगा ना कि सर बराबर क्यों रख रहे हैं हम, ये भी तो बताओ। एग्जैक्टली <laughs> पायस, एग्जैक्टली। तो इसका जो कॉन्सेप्ट है वो सीखते हैं पहले। तो इस पर कॉन्सेप्ट जो यूज़ हुआ है ना वो है एम एम डी एच, यानी कि एम डी एच मसाले, यानी कि एम फॉर मैन, यानी कि कितने वर्कर आप यूज़ कर रहे हो। तो इसमें मैन मैं इसलिए रख रहा हूँ कि मैन में वर्कर भी शामिल है, मतलब कि फीमेल भी शामिल है इसमें, ठीक है। M D H upon W, ठीक है। एम फॉर मैन यानी कि वर्कर, डी फॉर डेज कितने दिन के लिए काम कर रहे हैं, एच फॉर आवर्स कितने घंटे के लिए काम किया, और डब्ल्यू कितना वर्क वो वो फिनिश कर चुके हैं, ठीक है। अगर हम दो की बात कर रहे होंगे तो M one D one H one upon W one बराबर हो जाएगा किससे, M two D two, M two यानी कि सेकंड वाला D two H two upon W two, ठीक है। कहने का मतलब क्या था, M D H upon W one, W जो था वो क्या था, कांस्टेंट था, है ना। अगर जब कांस्टेंट हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, बराबर वन टू, एंड जब हम टू की बात कर रहे होंगे, <clears throat> ठीक है। यहाँ तक क्लियर है सबको। तो हम जब दो पर्सन की बात कर रहे होंगे तो हम M one D one H one upon W one कर देंगे। अब कुछ वैल्यूज आपको इसमें नहीं भी पता होंगी, जैसे इस वाले क्वेश्चन में अगर आप देखो तो वर्क डन दिया नहीं था, कितना वर्क डन वो फिनिश कर रहे हैं, या आवर्स की इसमें बात नहीं हुई थी कितने घंटे वो काम कर रहे हैं। तो जो दिया होगा वो पुट कर देना, जो नहीं दिया होगा उसको आप छोड़ सकते हो, स्किप कर सकते हो, ठीक है जी। क्लियर है सबको, समझ में आ गया? चलो आगे बढ़े। चलो इसको बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए, क्या आंसर आपके सामने आ रहा है।
क्या आपके सामने आंसर है बताना, बताओ। इजी सा क्वेश्चन है, बड़ा इजी सा, जैसा अभी हमने एमडीएच पे काम किया उसी पे एक क्वेश्चन रख दिया है मैंने आपके लिए, ठीक है। बस आपको करना क्या था, देखो टेन पर्सन थे वो can do a piece of job दस बीस दिन में, ठीक है। दस आदमी है वो किसी काम को बीस दिन में करते हैं, यानी कि ट्वेंटी डेज में। सो ट्वेंटी मैन है, अब पर्सन जो थे पहले दस थे, अब बीस हो गए, डबल हो गए टोटल, है ना, with the twice the efficiency. अब देखो पर्सन भी डबल हुए हैं और इफिशियंसी भी डबल हुई है। इफिशियंसी पहले सपोज वन थी, अभी टू हो गई है, है ना। So can do a piece of work in कितने दिन में वो करेंगे फिनिश, तो आपको यही पूछा है। तो दस मैन है, दस पर्सन है, वो कितने दिन में फिनिश करते हैं, बीस दिन में फिनिश करते हैं, बराबर बीस पर्सन हो जाएंगे, तो दस था तो डबल हो गया, बीस पर्सन हो गए, ट्वाइस द एफिशिएंसी यानी कि इंटू टू कर देते हैं, वो कितने दिन में फिनिश करेंगे, डेज आपसे पूछा है। बस आसान हो गया, बीस से बीस कैंसिल कर दो, दो से ये कैंसिल कर दो, कितना आ गया पाँच, तो पाँच दिन में वो फिनिश कर देंगे। ये तो आप वैसे भी कर सकते थे बिना किसी सॉल्व किए, है ना, बिना किसी सॉल्व किए भी कर सकते थे, क्योंकि पर्सन भी डबल हो गए हैं और इफिशियंसी भी डबल हुई है, है ना, दो चीज़ डबल हो गई है, ठीक है। क्लियर है सबको, आसानी था। चलो इसको बताइए, और मैं टाइमर भी चला देता हूँ आपके लिए। चलो बताओ, बताइए कितना आंसर आएगा। A and B can separately do a piece of work in six days and twelve days respectively. So how long will they together to do the same work?
है ना। अब देखो ये वो वाला क्वेश्चन हो गया जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था कि हाँ एलसीएम मेथड से हम कैसे जाएंगे, है ना। और कोशिश करनी है आपको भी एलसीएम मेथड से सॉल्व करने की, क्योंकि ये इफेक्टिव मेथड होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो आप फास्ट कर पाओगे एग्जाम में और एक्यूरेटली कर पाओगे तो एक्यूरेसी भी बिगड़ेगी नहीं, है ना। इसने कहा कि ए और बी कैन सेपरेटली अलग अलग वो काम कर रहे हैं, piece of work in six days और ट्वेल्व डेज अलग अलग। तो ए जो काम कर रहा है वो छः दिन में कर रहा है, बी उसी काम को बारह दिन में कर रहा है। So how long they together to do the work, तो दोनों एक साथ काम कराना है अपने को, तो वो कितने दिन में करेंगे, ठीक है। तो देखो ए किसी काम को छः दिन में कर रहे हैं, बी उसी काम को बारह दिन में कर रहा है, तो यानी कि अब यहाँ से आप एक चीज़ समझ सकते हो, अगर बी बारह दिन ले रहा है, ए छः दिन ले रहा है, तो दैट्स वाई कि इफिशिएंट कौन होगा, अच्छा कौन होगा इसमें से वर्कर, वो पता लगा सकते हो आप यहाँ से टाइम से बिल्कुल लगा सकते हैं। तो जो ए वाला होगा वो अगर छः दिन ले रहा है तो यानी कि वो इसकी इफिशियंसी ज़्यादा आने वाली है, ठीक है। यहाँ से आप ये समझ सकते हो। तो अगर हम देखेंगे तो इनका एलसीएम हमने लिया छः और बारह का कितना हो गया, बारह ही हो गया एलसीएम। तो ये जो बारह आया ये हमने मान लिया टोटल वर्क है, ठीक है, ये हमने क्या माना, टोटल वर्क है, ठीक है। अब ये टोटल वर्क बारह है तो छः से बारह को जब मैं डिवाइड करूंगा तो आपको एक यूनिट की वैल्यू मिल जाएगी यहाँ से, है ना, कि पर डे अगर डेज की बात हो रही है तो पर डे वो कितना यूनिट काम कर रहे हैं ये पता चल जाएगा। कैसे, जब मैं टोटल वर्क को छः से डिवाइड कर दूंगा, है ना, तो कितना आ गया, टू यूनिट पर डे काम आ गया, यानी कि ये इसकी इफिशियंसी आ गई, वो कितना काम वो पर डे कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है, टू यूनिट पर डे वो उनकी इफिशियंसी आ गई, वो पर डे कितना काम कर रहे हैं। अगर यहाँ से हम बात करेंगे तो यहाँ से कितना आ जाएगा, वन यूनिट पर डे। तो वही आपको मैंने बताया था कि जो कम टाइम लेगा, है ना, उसकी इफिशियंसी ज़्यादा होगी, यानी कि ये टू है ये वन है तो इफिशियंसी ए की ज़्यादा हो गई, ठीक है, ठीक है। <clears throat> दीपू इतनी फास्ट कैलकुलेशन होगी है तुम्हारी कैसे, <laughs> ठीक है। तो अब देखो क्या हो गया, यहाँ से अपने को निकालना तो दोनों मिलके कितने दिन में काम करेंगे, ये टू है ये वन है, तो टोटल कितना काम हो गया ए प्लस बी का। अगर मैं इफिशियंसी की बात करूंगा तो तीन यूनिट पर डे के हिसाब से काम कर रहे हो। अगर वो दोनों दिन एक साथ काम करेंगे तो एक दिन में तीन यूनिट फिनिश कर देंगे। आपने कराना कितना है फिनिश काम, बारह यूनिट, तो बारह डिवाइडेड बाई तीन यानी कि उसको लगेंगे चार दिन पूरे पूरे, फोर डेज उसको लगने वाले हैं। Option number D will be the correct answer, ठीक है।
ठीक है जी, क्लियर है सबको? तो यहाँ से आपने क्या आ गया, फोर डेज आपका आ गया कि चार दिन में वो दोनों के दोनों एक साथ काम करेंगे तो चार दिन लगेंगे टोटल काम को करने में। ठीक है, चलो next question on your screen, आपको बताना है आंसर। सेम जैसे मैंने अभी ये करके दिखाया आपको, इसी तरीके से आपको करना है और साथ में लाइक भी करना है। ठीक है, नहीं लाइक्स में क्या हो जाता है, कंजूसों की तरह बिल्कुल करते ही नहीं हो। और जबकि मैंने बताया हुआ है कि लाइक्स फ्री हैं, लाइक्स में पैसा नहीं लगता गाइज। ठीक है, लाइक्स में बस आपका टिक एक आपको थंब करना है, थम्स अप देना है, लाइक हो जाता है। उससे मेरे को पता चल जाता है कि हाँ सही चल रही है क्लास, अच्छा आपको मज़ा आ रहा है। <clears throat> कितना आंसर आ रहा है बताओ, कितना आंसर आ रहा है? Option number A, option number C, अलग अलग आ रहे हैं आपके, है ना? मतलब ट्वेंटी अपॉन थ्री और सी मतलब कि छः। अच्छा, अलग अलग आंसर क्यों आ रहे हैं ये बताओ, एक ही आंसर आना चाहिए। देखो ए और B can piece of work in the बारह और पंद्रह दिन अलग अलग, ठीक है, रेस्पेक्टिवली, हाँ अलग अलग काम कर रहे हो। They began the work together, उन्होंने एक साथ काम किया। फिर क्या हुआ कि ए लेफ्ट आफ्टर फोर्थ दिन, चार दिन के बाद ए ने काम करना बंद कर दिया कि मैं नहीं काम करूंगा भाई, तू अकेला काम करता रहे बी, है ना, ये हो गया। तो ये पूछा कि in how many more days would B alone complete the remaining work. तो इसने पूछा कितने दिन और लगेंगे बी को काम करने में, जो काम बचा हुआ था ना फिनिश, जो बच गया था रिमेनिंग काम बच गया था, उसको फिनिश करने में कितने दिन लगेंगे, ये आपसे पूछा है। ठीक है, अब देखो पहले तो वही कर लेते हैं हम कि ए काम करने में कितने दिन ले रहा है, बारह दिन ले रहा है, और बी उसी काम को पंद्रह दिन में फिनिश कर देता है। तो यहाँ से इफिशियंसी पता चल जाएगी दोनों की, है ना, वो निकाल लेते हैं फटाफट। तो कितना आ गया साठ, बारह पंजे साठ और पंद्रह चौका साठ। तो दोनों की इफिशियंसी पता चल गई यहाँ से अपने को कि पर डे वो कितना काम करेंगे, है ना। <clears throat> ठीक है, दोनों की इफिशियंसी अब यहाँ से पता चल गई। अब देखो यहाँ से एक लाइन है कि they began to work together, दोनों ने एक साथ काम करना स्टार्ट किया था पहले। तो कहने का मतलब क्या है, कुछ इस तरीके से किया, देखो मैं दिखाता हूँ आपको करके। ठीक है, यहाँ से काम करना है, ए और बी ने स्टार्ट किया, सपोज ये ए है ये बी है, दोनों ने काम करना स्टार्ट किया, but A left after the four days. तो चार दिन तक तो दोनों ने काम किया, उसके बाद चार दिन के बाद ए ने काम करना बंद कर दिया, बचा काम कौन कर रहा है, बी कर रहा है। तो बी अभी भी काम करता रहा, है ना, बी तो काम करता रहा, बी तो मतलब बिल्कुल अच्छा वाला बंदा है, बिल्कुल मेहनती वाला बंदा है, है ना, हालांकि उसकी एफिशिएंसी कम है पर फिर भी वो काम करता रहा। तो कुल मिला के अगर हम देखेंगे तो यहाँ तक तो दोनों ने एक साथ काम किया है ना, चार दिन तक तो दोनों ने एक साथ काम किया, तो वो काम निकाल लो पहले, दोनों कितना काम कर रहे हैं चार दिन तक। तो पाँच और चार नौ, है ना, नौ यूनिट काम करते हैं, चार दिन तक कितना कर लिया होगा, नौ चौक छत्तीस, यानी कि थर्टी सिक्स तो काम हो चुका है गाइस। अगर थर्टी सिक्स काम हो चुका है तो बचा कितना है, साठ में से छत्तीस को माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, चौबीस। तो अभी चौबीस यूनिट काम बचा है, और ये चौबीस काम कौन करेगा, क्योंकि ए ने तो काम करना बंद कर दिया था, सिर्फ बी काम करने वाला है, और बी की एफिशिएंसी कितनी है, चार, तो डिवाइडेड बाई फोर, यानी कि जो बचा काम था चौबीस, ये कितने दिन में फिनिश हो जाएगा, छः दिन में फिनिश हो जाएगा, यानी कि six days. Option number C, है ना। ये बहुत आसान क्वेश्चन था, मुश्किल नहीं था। आ, सर विदाउट पेन पेपर हूँ अब मैं बाहर, अच्छा ठीक है। तो ये समझना था आपको कि पहले कौन काम करेगा, बाद में कौन कर रहा है और किस तरीके से हमें काम कराना है। तो स्टार्टिंग में दोनों एक साथ काम कर रहे हैं, तो दोनों के एक साथ काम करने में ये देख लेंगे कि इतना टोटल काम हो चुका, फिर बचा कितना है वो ढूंढ लो, है ना, जो बचा है किससे कराना है वो देख लो, और डिवाइडेड बाई उतनी ही इफिशियंसी कर दो, टोटल टाइम आपको पता चल जाएगा ऑटोमेटिकली। आगे समझ में सबको? ठीक है, क्लियर है सबको? आगे चलें, चलिए बढ़ते हैं आगे। इसको बताइए, इसको बताइए क्या आंसर आपका आ रहा है, इसको बताइए क्या आंसर आ रहा है गाइस।
Option number D. देखो इजी सा है बहुत ही, तो इसका तो मैंने पहले ही स्टार्टिंग में ही आपको कॉन्सेप्ट बता दिया था कि वर्किंग एफिशिएंसी अगर आपको दे रखी है ए बी की for completing a piece of work in the ratio of the three और फोर, है ना, तो आपको एफिशिएंसी दे रखी है already. So the number of the days to be taken taken by them to complete the work will be in the ratio. तो आपसे टाइम पूछा है, स्टार्टिंग में मैंने यही तो बताया था आपको कि टाइम जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसका, एफिशिएंसी का। मतलब कि अगर एफिशिएंसी बढ़ रही है तो टाइम जो है वो रिड्यूस हो जाएगा, तो यानी कि उल्टा हो जाएगा इसका, है ना। अगर थ्री और फोर क्या है, एफिशिएंसी की आपको दे रखी है, एफिशिएंसी का रेशियो मिला है थ्री और फोर, है ना, तो टाइम का कितना हो जाएगा, फोर और थ्री। सो फोर और three, that is option number D. आसान था, है ना। चलिए बढ़ते हैं आगे। ये बताइए, आंसर कीजिए गाइस, इसको बताइए क्या आंसर आ रहा है, कितना आंसर आएगा इसका। फाइव मैन है वो can prepare the ten toys in ten six days. अच्छा सिक्स वर्किंग, अच्छा ये तो वही हो गया, एमडीएच वाला ही हो गया, है ना, एमडीएच वाला ही हो गया ये तो गाइस है डायरेक्ट, है ना। तो लगा दो इसमें बस एमडीएच, अभी तो सिखाया था मैंने लगाना, अभी तो लगाया ना सिखाया था, बताओ कितना आ रहा है। ऑप्शन नंबर बी, आलोक जी कह रहे हैं बी। देखो इजी है, है ना, कुछ नहीं करना, डायरेक्ट लगा देते हैं। टेन टॉयज है, सिक्स डेज वो काम कर रहे हैं, सिक्स डेज काम कर रहे हैं, सिक्स वर्किंग आवर्स वो कर रहे हैं, मतलब एक दिन में छः घंटे ही काम करते हैं, तो एम डी एच आ गया। और अच्छा टेन टॉयज बना रहे हैं, सॉरी टेन टॉयज बना रहे हैं, और फाइव मैन है, तो फाइव मैन तो यहाँ आ जाएंगे, तो वर्कर तो यहाँ आ जाएंगे, M D H upon W, मतलब वर्क कितना कंप्लीट हुआ है, टेन टॉयज कंप्लीट हुआ है बस, है ना, बराबर। In how many days the बारह मैन है, ट्वेल्व मैन है, सिक्सटीन टॉयज आपको बनाने हैं, नीचे सिक्सटीन आ जाएगा, और आठ घंटे वो काम कर रहे हैं और डेज आपको निकालने हैं बस।
है ना। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दो बस यहाँ से, ठीक है। तो छः से ये बारह, ठीक है, आठ दूनी सोलह, दो से दो कैंसिल आउट हो गया, छः से ये कैंसिल आउट हो गया, छः से पाँच दूनी दस हो गया, दो से तीन आ गया, ठीक है। तो डेज कितना आ गया यहाँ से, three days, option number B, ठीक है। चलो इसको बताओ, इसको बताइए क्या आंसर आएगा। इसको बताइए क्या आंसर आ रहा है आपका, क्या आ रहा है आंसर? थ्री। अच्छा ये तो पिछले आंसर है। इसको बताइएगा, इस इसको बताइए इसका कितना आ रहा है आंसर। चौबीस दिन, ओके ठीक है, ट्वेंटी फोर डेज, ठीक है। देखो कैसे करेंगे वो देखो पहले कि इसमें ए बी और ए और सी तीन लोग हैं एक तरह से, कि ए और B together can complete a piece of work in अट्ठारह दिन, ठीक है। तो ए और बी ने दोनों ने एक साथ काम किया है, फिर अट्ठारह दिन लगाए हैं, ठीक है। ए और सी ने दोनों ने काम स्टार्ट किया, फिर बारह दिन लगाए हैं, और फिर बी और सी ने काम किया, दोनों ने नौ दिन लगाए हैं। ये पूछ रहा कि बी अकेला कितने दिन में करेगा, है ना, ठीक है। चलो देखो कि ए और बी ने काम किया एक साथ और वो लगा रहे हैं अट्ठारह दिन काम कराने में, ठीक है। ए और सी ने काम किया एक साथ और वो बारह दिन ले रहे हैं, और फिर बी और सी ने काम किया एक साथ और नौ दिन ले रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ से एलसीएम ले सकते हैं हम, बिल्कुल ले सकते हैं। कितना आ जाएगा, छत्तीस, थर्टी सिक्स बिल्कुल आ जाएगा। सो अट्ठारह दूनी छत्तीस, बारह तिया छत्तीस और नौ चौक छत्तीस, ठीक है। आपसे पूछा क्या बी अकेला कितना टाइम लेगा, आपसे ये पूछा है। अब एक काम तो आपके पास ये है गाइस कि ए प्लस बी की वैल्यू आ गई यहाँ से टू, ए प्लस सी की आ गई आपके तीन और बी प्लस सी की आ गई आपके चार। तो तीन इक्वेशन बन गई, उन्हें, उन्हें सॉल्व कर लो, है ना। कहने का मतलब क्या है, एक मेथड तो ये हो जाएगा यहाँ पे आपका कि ए प्लस बी जो है आपका टू, ठीक है, ए बी प्लस सी आपका चार और ए प्लस सी जो है आपका तीन। तीनों इक्वेशन है, तीन अननोन है, इनको सॉल्व कर लो, यहाँ से वैल्यूज सबकी पता चल जाएंगी। दूसरा तरीका एक ये भी बोल सकते हो आप कि अगर मैं इनको प्लस करता हूँ ना, two into A plus B plus C हो जाएगा क्या, क्योंकि अगर आप देखोगे तो ए भी दो बार काउंट हो रहा है, बी भी दो बार काउंट हो रहा है, सी भी दो बार काउंट हो गया, तो टू को मैंने बाहर लिख दिया, A plus B plus C हो जाएगा। इनको ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, चार और तीन सात और दो नौ, ठीक है। यहाँ से A plus B plus C कितना आ गया, नाइन बाई टू, यानी कि साढ़े चार, ठीक है। आपको बताना कि बी की इफिशियंसी कितनी होगी, क्योंकि बी का आपको बताना है अकेला, तो बी को अगर इफिशियंसी बतानी है तो ए और सी को आपको गायब करना पड़ेगा यहाँ से, है ना। ए और सी की इफिशियंसी तो पता है आपको कितनी है, ए और सी की तीन, तो nine by two minus three कर दो, nine by two minus three कितना आ जाएगा, नाइन बाई टू का मतलब कितना है, साढ़े चार, उसमें से तीन माइनस करना है, कितना बच गया, साढ़े चार में से तीन, डेढ़, वन पॉइंट फाइव, ठीक है। वन पॉइंट फाइव कराना है इफिशियंसी, टोटल काम आपका छत्तीस है, thirty six divided by one point five यानी कि थ्री बाई टू, ये कितना हो जाएगा, बारह तिया छत्तीस, तो बारह दूनी चौबीस, यानी कि option number B will be the correct answer, चौबीस आ जाएगा। ठीक है जी, क्लियर है सबको। तो आप फालतू में इसमें टाइम वेस्ट करते कि तीनों इक्वेशन को सोल्व कर रहे हो, उससे अच्छा तरीका क्या था, उससे अच्छा तरीका क्या था कि सबको प्लस कर लो, ठीक है। क्लियर सबको बताओ। हाँ, 1.5 मतलब कितना होता है, डेढ़ होता है ना, यानी कि थ्री बाई टू, ठीक है। सो ये काम सिर्फ माइंड में करना होता है, ये मैंने लिखने के लिए आपको बता दिया कि इस तरह से लिखोगे, बट लिखना नहीं है ये, है ना। जब आप सॉल्व कर रहे हो इसे ये सब काम माइंड में करना है, ठीक है। सो सो that fast हो जाएगी आपकी कैलकुलेशन और मतलब टाइम बच जाएगा बहुत सारा। जो क्वेश्चन करने में आपको <laughs> मुश्किल से एक मिनट लगेंगे ना, तो उसी क्वेश्चन को आप तीस सेकंड में कवर कर जाओगे अगर इस तरीके से जाते हो तो, ठीक है। आराम से तीस सेकंड बचा लोगे आप, और तीस सेकंड कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बहुत ज़्यादा होती है, मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तीस सेकंड में अगला एक क्वेश्चन और सोल्व हो जाएगा, है ना। <clears throat> चलो इसको बताओ, इसको बताइए कितना आएगा। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, है ना, बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। पी क्यू आर तीन पर्सन है, है ना, और पाँच सौ पचास रुपये में वो कॉन्ट्रैक्ट ले लेते हैं कि पाँच सौ पचास रुपये में काम कर देंगे भाई हम तो, है ना, तीन लोग इतने सस्ते हैं, देखो पाँच सौ पचास रुपये में काम कर रहे हैं। और टुगेदर पी प्लस क्यू जो है वो suppose to be the seven upon eleven work of the work and how much the R get. तो आर को कितने पैसे मिलेंगे ये पूछा है आपसे, आर को कितने पैसे मिलेंगे ये आपसे पूछा है। तो P plus Q plus R जो है पाँच सौ पचास ले रहे हैं, तो P plus Q जो होगा वो कितना काम लेगा, सेवन अपॉन इलेवन। तो यहाँ से तो आपको पता चल गया अगर P plus Q seven है तो ये कितना हो जाएगा नीचे वाला P plus Q plus R, ठीक है, ऑफ द वर्क, ठीक है। How much the R get, R की वैल्यू निकाल लो यहाँ से कितना हो जाएगी, तो आर कितना हो जाएगा, अगर P plus Q plus R जो है इलेवन है तो आर कितना हो जाएगा चार, है ना, आर कितना हो जाएगा चार। तो ग्यारह यूनिट जो है ये ग्यारह, क्योंकि ये इफिशियंसी है तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कंपेयर कर दो। ग्यारह यूनिट की वैल्यू जो है आपके सामने गिवन है पाँच सौ पचास रुपये, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी फिफ्टी। अगर एक यूनिट की वैल्यू फिफ्टी है तो आपको बतानी है चार की, क्योंकि आर की वैल्यू बतानी है, तो चार इंटू पचास यानी कि दो सौ, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्लियर सबको, आसान। इसको भी बता दो फटाफट, ये भी कुछ कुछ ऐसा ही है, है ना, इसमें भी आर को ही बताना था, आर को कितने मिलेंगे, जल्दी से इसका आंसर बता दो। सेम है, सेम टू सेम, बस डिजिट चेंज की है और कुछ नहीं, बट विदाउट पेन पेपर करना है, विदाउट पेन एंड पेपर। ये राइट सर, ऐसे ही माइंड में सोल्व किया मैंने। हाँ दीपांशु, कोशिश करता हूँ मैं, है ना, कोशिश करता हूँ, क्योंकि आज तो एनालिसिस भी है ना, एसएससी आईएमडी का पेपर था आज, है ना, अगर किसी ने दिया हो तो अभी एनालिसिस है बारह बज के पंद्रह मिनट पे, तो वो अटेंड भी कर सकता है। किस तरह के क्वेश्चंस आए थे वो डिस्कस करेंगे, ठीक है।
ठीक है दीपांशु, उसके लिए ना जो आप बोल रहे हो ना, तो उसके लिए यहाँ 21 नहीं दिखना चाहिए फिर मेरे को, है ना, एटलीस्ट 100 प्लस होने चाहिए, है ना, सो that class भी इंटरेक्टिव रहे, है ना। ये तो मानते हो ना आप भी? मैं वैसे भी हूँ सर विदाउट पेन पेपर। ठीक है, तो एटलीस्ट 100 होने चाहिए यहाँ पे, है ना, सो that जो आप बोल रहे हो दीपांशु बात, वो फिर मैं कर देता हूँ। देखो P plus Q plus R जो है वो 707 है, P plus Q जो होगा फाइव बाई सेवन हो जाएगा, फाइव बाई सेवन है P plus Q, तो P plus Q जो है फाइव बाई सेवन है, तो ये P plus Q plus R हो जाएगा यहाँ पे, है ना। तो R की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, 2 आ जाएगी। अगर R की वैल्यू 2 है तो सात सौ सात यूनिट की वैल्यू 707 है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ से 101। अगर 101 एक यूनिट की वैल्यू है तो 2 यूनिट की वैल्यू बतानी है, तो 202, that is option number A. ठीक है, ठीक है, क्लियर, इजी। चलो नेक्स्ट, कितना आ रहा है? अ, इसने पूछा है कि share of A in the contract में, अच्छा ए को कितना पैसा मिलेगा ये आपसे पूछा है, ए को कितना पैसा मिलेगा, है ना। तो जो पैसा है, जो अमाउंट है वो डिस्ट्रीब्यूट होगा अकॉर्डिंग टू द एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग, है ना। कितने वो एफिशिएंट है पैसा उसी पर डिपेंड करता है, है ना। कोई अगर अच्छा वर्कर है तो उसको पैसे ज़्यादा दिए जाएंगे, ऑब्वियस है, वो कम टाइम में ख़त्म कर देता है काम को। तो पैसा सारा का सारा डिस्ट्रीब्यूट होगा उनकी स्किल पे, यानी कि उनकी इफिशियंसी पे, है ना। तो कुल मिला के इफिशियंसी निकालो बस। ए और बी जो है can be completed a piece of work 15 और 10 दिन, तो ए जो है 15, बी जो है 10 दिन, टोटल कितना हो गया 60, तो 15 चौका 60 और 10 से 6 आ जाएगा यहाँ पे। So they contracted to complete a piece of work for the 30,000 रुपये। तो अगर वो 30,000 रुपये लगा रहे हैं तो that's why वो इनमें डिस्ट्रीब्यूट होंगे इफिशियंसी में। तो 6 और 4 10, तो 10 यूनिट की वैल्यू है आपके सामने 30,000। एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी 3,000। और आपसे पूछा कि ए जो है वो कितना पैसा लेगा, तो एक पैसा ले लेगा चार इंटू तीन हज़ार, यानी कि टोटल 12,000।
ठीक है। और बी के लिए पूछ तो बी भी निकाल देते है ना, अट्ठारह हज़ार बी पैसा ले लेगा, ठीक है। चलिए, मैंने रेशो लेके उलट कर दिया, ठीक किया <laughs> दीपांशु, ठीक किया तुमने, ठीक है। ये क्वेश्चन है आपका, A can finish the work इतना, बी इतने में, सी बी और सी स्टार्ट करते हैं, तो इसको मैं दे देता हूँ होमवर्क में आपको, है ना। जस्ट इसमें वो बताना है कि ए इतना काम पहले काम करके छोड़ के चला गया, तो इसमें थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा। और ये तो बड़ा ईजी सा है, है ना, दो काम दे देता हूँ, इसमें और लिखा हुआ है, बस ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखना, और और एंड में फंस जाते होंगे आप आई थिंक, ठीक है। दोनों का आंसर कर देना कमेंट सेक्शन में मेरे को आंसर अगर करना चाहते हो आप, बट मैं चेक कर लूँगा, ठीक है। और क्लासेस का अगर कोई कनेक्ट होना चाहता है तो वेलकम है उसका। कैसे कनेक्ट होना है, सिंपली अड्डा 24/7 सर्च करना है, वेबसाइट पे क्लिक करना है, वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी, है ना। इसी काम को आप ऐप से भी कर सकते हो, वहाँ से और सस्ता हो जाती है चीज़ें, है ना, क्योंकि ऐप में आपको कॉइन्स भी मिलते रहते हैं जैसे जैसे आप क्लासेस को देखते हो। ऑल कोर्सेज में जाके गेट एंड इंजीनियरिंग पर क्लिक करके फिर आपके सामने सारी क्लासेस ओपन हो जाती है, देखो, ठीक है। तो जिस भी क्लास में आपको एंटर करना है, सपोज करो आपको जैसे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का पेपर आया है अभी, तो उसको लेना है तो उस पर जा सकते हो। UPMRC JE दिख रहा है आपको, SSC JE दिख रहा है, है ना, बहुत सारी क्लासेस यहाँ दिख जाती हैं आपको। तो जिसको भी ज्वाइन करना है आपको उस पर एंटर कर जाओ। जैसे suppose airport authority of India को करना है तो इस पर क्लिक करो, है ना, उसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे जाने के बाद आप बाय नाउ पे जैसे ही क्लिक करोगे तो ये आपके सामने ओपन हो जाता है, ठीक है। बट उसमें क्या है, ये प्राइस जो है कम करने का तरीका है कूपन कोड, है ना। आप सभी को कूपन कोड पता भी है कितना है, वाई पाँच सौ सोलह। आप कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हो वाई पाँच सौ सोलह, जैसे आप डालते हो, अप्लाई करते हो, तब जाके आपको डिस्काउंट दिख जाता है, ठीक है। इसमें जे के एस एस बी भी दिखता, दिखता है गाइस, अगर किसी को जे जे एस एस बी या ओ एस एस सी वाला चाहिए तो वो भी ज्वाइन कर सकते हो, उसमें भी सेम प्रोसीजर है। टू टू नाइन नाइन में आप एनरोल कर जाओगे वाई फाइव वन सिक्स कूपन के साथ, ठीक है जी। क्लियर है सबको? चलो bye bye, take care and have a nice day guys, see you guys, bye bye, take care.